गाइस, मुझे यूट्यूब के ऊपर दो साल हो गए और मैं दो सालों से लगातार डेली वीडियोस भी अपलोड कर रहा हूँ, लेकिन गाइस फिर भी मेरा चैनल ग्रो नहीं हो रहा है, ना ही कोई वीडियो मेरी वायरल हो रही है। दोस्तों अब मुझे लगता है कि मुझे यूट्यूब छोड़ देना चाहिए और मैं पूरी तरह से डीमोटिवेट हो चुका हूँ। गाइस, जब कोई नया बंदा यूट्यूब पर आता है और वो वीडियोस बनाना स्टार्ट करता है, पचास साठ वीडियो बनाता है एंड इसके बाद वो देखता है कि मेरी कोई भी वीडियो वायरल नहीं हुई, ना ही मेरा चैनल ग्रो हो रहा है। सो ऐसे में वो बंदा पूरी तरीके से डीमोटिवेट हो जाता है और वो ये सोचता है कि यार मैं अब अपना youtube channel छोड़ दूंगा, मैं वीडियोस बनाना अब बंद कर दूंगा। गाइस, ये डीमोटिवेशन हर एक बंदे के साथ होती ही होती है यूट्यूब के ऊपर, जो कि मेरे साथ भी हुई है। दोस्तों यहाँ पर मेरा चैनल ग्रो तो नहीं है, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ ऐसे फैक्ट बताऊंगा जो कि हंड्रेड परसेंट रियल और सच हैं, जिनको आप भी अभी जान जाओगे। सो गाइस, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का Tech Mitr YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको यूट्यूब के दो ऐसे झूठ के बारे में बताऊंगा जो कि हर एक छोटा बड़ा क्रिएटर आपसे बोलता ही है। ऐसे क्रिएटर्स जो कि चैनल थोड़ा, जिनका चैनल थोड़ा सा ग्रो हो चुका है यूट्यूब के ऊपर और वो यूट्यूब रिलेटेड आपको टिप्स देते हैं, तो वो ये झूठ आपको ज़रूर ही बोलते हैं। दोस्तों इस वीडियो को आप एंड तक देखें ताकि आपको भी इस रियलिटी के बारे में पता चल सके कि आखिर ये झूठ क्या है। तो चलिए गाइस, हम वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों जब कोई नया बंदा यूट्यूब पर आता है और वो ये सोचता है कि मैं भी यूट्यूब से पैसे कमाऊंगा और यूट्यूब पे अपना नाम बनाऊंगा, तो वो क्या करता है कि यूट्यूब पर आने के बाद वीडियोस बनाएगा। और ऐसे में होता क्या है, कई सारे यूट्यूबर्स का ये होता है कि उनका वीडियो वायरल ही नहीं होता है, कुछ ना कुछ गलतियों की वजह से उनका जो वीडियो है, उनका जो चैनल है वो जो है ग्रो नहीं हो पाता है। अब ऐसे में वो बंदे पूरी तरह से डीमोटिवेट हो जाते हैं और वो क्या करते हैं कि यूट्यूब पर जाएंगे और वहाँ पर सर्च करेंगे कि how to grow YouTube channel. अब वहाँ पर क्या होगा, हज़ारों लाखों वीडियो मिल जाएंगी कि अपना चैनल कैसे ग्रो करें। वहाँ पर कई सारे बड़े क्रिएटर्स, छोटे क्रिएटर्स वीडियोस बना के रखे हुए हैं कि कैसे आप अपने चैनल को ग्रो कर सकते हो। कोई तो आपको बताएगा कि अच्छा टाइटल टैग डालें तो ग्रो होगा, कोई बताएगा कि अच्छी डिस्क्रिप्शन के साथ अच्छा कंटेंट दें, कोई आपको बताएगा कि आपकी थंबनेल सही नहीं है, थंबनेल को अट्रैक्टिव बनाएं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको सोचने वाली बात यह है कि यूट्यूब में ग्रो करने के लिए कोई भी ऐसा आइडिया नहीं है जिससे कि आप यूट्यूब पर ग्रो कर सकते हो। इन ये जो क्रिएटर्स हैं ना, जो क्रिएटर्स आपको बताते हैं कि यूट्यूब को इस तरीके से यूट्यूब में आप ग्रो कर सकते हो, तो गाइस ये जस्ट आपको एक आइडिया देते हैं, एक अपना अनुभव शेयर करते हैं, ना कि ये बताते हैं कि आप अपने यूट्यूब को ग्रो हंड्रेड परसेंट कर सकते हो। हालांकि वो अपने टाइटल और थंबनेल में ये लिखेंगे कि हंड्रेड परसेंट आपका चैनल ग्रो होगा, लेकिन आप खुद सोचो कि यूट्यूब पर जो क्रिएटर्स आपको बता रहे हैं वो क्रिएटर्स किस तरीके से ग्रो किए। केवल वो अपना आइडिया ही आपको शेयर कर सकते हैं, अपना जो ओपिनियन है, अपना जो एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर करेंगे।
ऐसा नहीं है कि वो आपको एक ट्रिक बता देंगे जिससे कि आप अपना youtube channel को ग्रो कर सकते हो। हालांकि आप इनके बताए हुए जो फार्मूले हैं उनको अप्लाई भी कर चुके होंगे, लेकिन आपको रिजल्ट देखने को नहीं मिला होगा। तो ये सबसे पहला झूठ है कि यूट्यूब पर आपको ग्रो करने के लिए किसी की राय या मशवरे की ज़रूरत नहीं होती, ना ही कोई आपको ये बता पाएगा कि यूट्यूब में आपको कैसे ग्रो करना है। अब यहाँ पर क्या होता है कि कुछ यूट्यूबर, कुछ क्रिएटर्स तो ये बताते हैं कि आप कंसिस्टेंसी रखिए, वीडियो डेली अपलोड करिए, क्वांटिटी ज़्यादा दीजिए ताकि आपका जो वीडियो है वो वायरल हो सके। तो गाइस ये आपको एक ट्रिक नहीं हुई, ये एक आइडिया देते हैं कि आपका जो youtube channel है किस तरीके से ग्रो हो सकता है। ये नहीं कि आपका youtube channel 100% इस तरीके से ग्रो हो ही जाएगा। तो यहाँ पर इस चीज़ को आप समझिए कि यूट्यूब के ऊपर आपको अगर ग्रो करना है तो आप अपना काम करते रहिए। आप ग्रोथ के बारे में ना सोचें कि मेरा youtube channel ग्रो नहीं हो रहा है तो मैं ये ट्रिक अपना लूँ, वो ट्रिक अपना लूँ। वो ट्रिक्स नहीं, वो एक अनुभव है, वो एक अपना ओपिनियन है जो बड़े छोटे क्रिएटर्स आपको शेयर करते हैं, जो कि ग्रो कर गए हैं यूट्यूब पर। वो अपना ओपिनियन देते हैं, वो अपना जो आइडिया है, एक आइडिया लगाते हैं कि हाँ इस तरीके से आप भी ग्रो कर सकते हो, या ये नहीं कि आप ग्रो कर ही जाओगे। वहाँ पर ये बोलते हैं कि आप इस ट्रिक को यूज करके चैनल को अपने ग्रो कर सकते हो। तो ये तो हुई पहली बात। अब हम बात कर लेते हैं सेकंड चीज़ के बारे में। दोस्तों कुछ लोग बोलेंगे कि आपकी जो टाइटल टैग और थंबनेल है वो सही नहीं है, जिसके कारण आप चैनल पर ग्रो नहीं कर पा रहे हो। तो गाइस यहाँ पर जो लोग बताते हैं टाइटल टैग, वो तो आपको भी मालूम होगा किस तरीके से डालना है। हालांकि ये आइडिया लेना इंपॉर्टेंट है बिकॉज टाइटल और टैग आपकी वीडियो में ज़रूरी होता है, लेकिन इतना भी ज़रूरी नहीं है कि आप वो नहीं डालोगे तो ग्रो नहीं हो पाओगे, ऐसा भी नहीं है। हालांकि चांसेस बढ़ जाते हैं कि आप जब टाइटल और टैग अच्छे से लिखते हो तो आपके चांसेस होते हैं कि आपका जो चैनल है, आपका जो वीडियो है वो वायरल हो सकता है। अब गाइस यहाँ पर मुझे पता है कुछ बंदे ये बोले हैं कि भाई तू तो अभी भी चैनल स्टार्ट किया है, तेरे को इतना सारा कहाँ से पता और पहले ही वीडियो तू बना रहा है कि how to grow YouTube channel. तो गाइस मैं आपको बता दूं कि मैं पहले भी 2 साल यूट्यूब पर काम कर चुका हूं, तो उस हिसाब से मुझे इतना एक्सपीरियंस है कि किस तरीके से अपना चैनल ग्रो करना है। हालांकि कोई आइडिया नहीं है कैसे ग्रो करना है, वो अपने आप ही यूट्यूब को चैनल, जो आपका youtube channel है वो ग्रो होगा। तो यहाँ पर आपको समझने वाली बात यह है। अब गाइस हम बात कर लेते हैं थंबनेल वाली। थंबनेल गाइस कुछ लोग बोलते हैं कि आपकी थंबनेल सही नहीं है, टाइटल सही नहीं है, डिस्क्रिप्शन सही नहीं है। तो टाइटल टैग तो ठीक है, आपको डालना चाहिए, ये तो मैं ये बोल रहा हूँ, लेकिन गाइस थंबनेल को बनाने का जो आइडिया है वो एक आइडिया आप ले सकते हो, ये नहीं कि आपको कोई बता देगा कि आप इस तरीके से थंबनेल बनाओ तो आपका चैनल ग्रो करेगा। हालांकि कैची थंबनेल्स कुछ, कुछ लोग बताते हैं कि आप कैची थंबनेल बनाइए, अट्रैक्टिव बनाइए, वो तो ठीक है, लेकिन जो बनाने की कला है वो आपके अंदर है, आप खुद से उसको डिज़ाइन कर सकते हो, ना कि किसी के आइडिया से। आप अपना आइडिया लगाइए खुद का कि मैं अपने थंबनेल को किस तरीके से डिज़ाइन कर सकता हूं ताकि लोगों को ये अट्रैक्टिव लग सके।
तो गाइस यहाँ पर आपको यूट्यूब के ऊपर आपको ये पता चल गया होगा कि यहाँ पर किसी के ट्रिक्स पर आप ग्रो नहीं कर पाओगे। यहाँ पर थोड़ा सा आपको अपना माइंड लगाना होगा, अपने आप से आप काम करते रहिए, अपने खुद से सोचिए कि मैं आप अच्छा कंटेंट दूंगा, अच्छा वीडियो बनाऊंगा, बस। ये नहीं कि आप यूट्यूबर्स का वीडियो देखते रहिए कि हाँ ऐसे टाइटल डालो, ऐसे डिस्क्रिप्शन डालो, ऐसा नहीं। गाइस एक आइडिया आप ले सकते हो, ये यहाँ पर कोई नहीं बता सकता कि आप अपना चैनल हंड्रेड परसेंट कैसे ग्रो कर सकते हो, और वो प्रैक्टिकली भी ऐसा नहीं बता सकता कि हाँ इस ट्रिक से आपका चैनल ग्रो ही हो जाएगा। सो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो में कुछ ना कुछ समझ में आया होगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इस तरीके के वीडियो आपको मिल सके। तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।